बिना grammar सीखे angreji bolna सीखने के लिए part 2 में आप सभी का swagat है। अब तक part 1 में आपने सीखा you have good taste, दूसरा दैट्स ट्रू, अगला you said it yourself, would you stop, used to be, next is for real, it is for good, next in no time, next I thought so, I was so tense, next is maybe another time, it is make a wish, next is you win, you were right, yes you are right, next is don't you think, next is what then, next is what for, next is let that be, next is never mind, what do you think, it's up to you, next I have no clue, next is frankly speaking, take it or leave it. Guys, part 1 की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगी, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में भी मैंने वो लिंक दे रखी है, तो आप वहां से उस वीडियो को देख सकते हैं। part 2 को आप पहले देख लें, part 1 को इसके बाद देख लीजिएगा, क्योंकि ये grammar नहीं है जिसमें एक चीज़ को पहले और दूसरी चीज़ को उसके बाद ही सीखना ज़रूरी है। ये spoken english है, तो जब भी मौका मिले जो चीज़ सीखने को मिल रही है सीख लीजिए। ये phrases हैं जिन्हें आपको रटना है, सिचुएशन मैं बताती जाऊंगी, आप बस जैसे ही सिचुएशन पड़े इन phrases को यूज़ करें और अपनी english को इम्प्रूव करते जाएं, ज़िंदगी में आगे बढ़ें। Let's begin. I have a sweet tooth. I have a sweet tooth का मतलब आप समझ सकते हैं क्या है। इसका मतलब है मुझे मीठा पसंद है। इसका ये मतलब नहीं कि मेरा दांत मीठा है। अगर आपको मीठा पसंद है, मान लीजिए कोई कुछ भी आपसे बोलता है या पूछता है what would you like to have, या किसी भी तरीके की खाने पीने की डिस्कशन चल रही है, बातचीत ऐसी चल रही है जिसमें खाने पीने की बात है, तो आप बोल सकते हैं I have a sweet tooth, that means मुझे मीठा पसंद है। या फिर आप ज़्यादा मीठा खा रहे हैं, टेबल पर सर्व किया हुआ है जो भी आपके सामने नाश्ता, उसमें से आप ज़्यादा मीठा खा रहे हैं, आपको ऑकवर्ड लग रहा है कि लोग क्या सोच रहे होंगे, तो आप बोल सकते हैं I have a sweet tooth, can I take one more, क्या मैं एक और ले लूँ, ऐसे आप बोल सकते हैं। नेक्स्ट इज़ गुड जॉब या फिर ग्रेट जॉब। जब कोई कुछ अच्छा करे, बहुत बढ़िया, तो वेल डन तो आप बोलते हैं, वहाँ ये भी बोल सकते हैं गुड जॉब, ग्रेट जॉब, बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। Next is you have a way with words. ये थोड़ा लंबा हो गया बट याद कर लीजिए, बहुत ही ऑसम phrase है। You have a way with words का मतलब है you are good with words, that means तुम अच्छी बातें करते हो। अक्सर ऐसा होता होगा आपके किसी फैमिली मेम्बर के साथ, आई I mean mean, कोई आपका फैमिली मेम्बर या फिर कोई आपका फ्रेंड जो बहुत अच्छी बातें करता है और सारे लोग ऐसे करके सुनना शुरू कर देते हैं, इंक्लूडिंग you, आप भी ऐसे करके सुन रहे हैं, तो पूछता है आप लोग सुनते ही रहेंगे या कुछ बोलेंगे भी? जो अच्छी बातें करता है वो ऐसा बोलेगा, आप लोग सुनते भी रहेंगे या कुछ बोलेंगे भी, तो वहाँ आप बोल सकते हैं you have a way with words, तुम बहुत अच्छी बातें करते हो, मन करता है सुनते ही रहें।
तो इतना english में बोल लिया, फिर आगे हिंदी में बोल लिया। अब देखिए it's not my type, it's not my type का मतलब मान लीजिए कोई मूवी है, हाउस है, अटायर है, मतलब कोई कपड़ा है, कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पसंद नापसंद की बात आए, वहाँ आप बोल सकते हैं इसे। इसका मतलब ये जिस तरह का मुझे पसंद है ये वैसा नहीं है, मेरे टाइप का नहीं आप बोलते हैं ना। तो मान लीजिए कोई मूवी लगी है, आपका फ्रेंड कहता है चलें मूवी देखें, तो आप कह सकते हैं आ, मेरा मन नहीं है, इट्स नॉट माई टाइप, यहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। फिर इट्स की जगह आप ही इज़ या शी इज़ भी यूज़ कर सकते हैं अगर इंसान की बात कर रहे हैं। He is not my type और she is not my type. मान लीजिए कि आपका कोई फ्रेंड है जो ये कहता है तुम मुझसे फ्रेंडशिप क्यों नहीं करते, वो इतने दिन से परेशान है तुम्हारे साथ फ्रेंडशिप करने के लिए, दोस्ती करने के लिए, तो आप कह सकते हैं he is not my type, मतलब जिस तरह के लोग मुझे पसंद है ना वो वैसा नहीं है। और लड़की है she is not my type, ठीक है, ऐसे आप यूज़ कर सकते हैं। Next is under your nose. Under your nose का मतलब होता है तुम्हारी नाक के नीचे से, जब कोई चीज़ आपके सामने से हो जाती है आपको पता भी नहीं चलता, वहाँ पे इसका यूज़ हो सकता है। तो मान लीजिए आप कहते हैं यार मेरा पर्स खो कैसे गया, ठीक है, कहाँ से कैसे चोरी हो गया, तो आप उस पर बोल सकते हैं अंडर योर नोज, तुम्हारी नाक के नीचे से चला गया और तुम्हें पता भी नहीं चला। हु वुड हैव थॉट, इसका मतलब किसने सोचा होगा। हु वुड हैव थॉट. कोई जब बहुत ही गरीब इंसान बहुत ही अमीर बन जाए, मतलब कि बचपन में वो बहुत गरीब है बट अपनी मेहनत से, अपनी लगन से वो काफ़ी पैसे कमा ले, तो आप ऐसे सिचुएशंस में ऐसे सेंटेंसेस बोलते हैं हु वुड हैव थॉट, किसने सोचा होगा कि वो इतना कुछ कर जाएगा, इतनी ऊंचाइयों तक जाएगा। हु वुड हैव थॉट, तो आप कैसे बोलेंगे हु वुड हैव थॉट कि वो इतनी ऊंचाइयों तक जाएगा। हो गया, मिक्स कर दिया। english यूज़ कीजिए, शुरुआत में english यूज़ कीजिए, धीरे धीरे english में आप कदम रख लेंगे। हाउ इज़ इट गोइंग, ये बहुत ही अच्छा फ्रेज है हाउ आर यू कहने के लिए। हाउ आर यू, आप कैसे हैं, लेकिन अक्सर आप बोलते हैं कैसा चल रहा है, तो इसका यही है मतलब कैसा चल रहा है, हाउ इज़ इट गोइंग. किसी से मिलिए तो बोलिए। व्हाट ब्रिंग्स यू हियर, इसका मतलब है what are you doing here. Again वैसा ही फ्रेज आ गया जैसे मैंने आपको बताया यू विन. यहाँ भी आप ध्यान दें, इसका मतलब है यहाँ कैसे आना हुआ, या फिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो, लेकिन हम बोलते क्या है व्हाट ब्रिंग्स यू हियर, वो यहाँ आ चुका है लेकिन हम यूज़ क्या कर रहे हैं प्रेजेंट इनडेफिनिट। तो मत पड़िए इस चक्कर में कि किस टेंस का है, ये फ्रेज यूज़ कीजिए। किसी को आप अचानक से कहीं देखते हैं, मान लीजिए आप मॉल में गए हैं, आजकल तो बाहर जाना ही मुमकिन नहीं है, मान लीजिए आप कहीं भी गए हैं और कोई आपका फ्रेंड वहाँ दिख गया जिसे आप एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे यहाँ होगा, तो आप बोलेंगे what brings you here. Next, got it, thanks. कोई कुछ एक्सप्लेन कर रहा है, आपको समझ में आ गया, तो आप क्या बोलेंगे? मोस्टली लोग बोलते हैं आई अंडरस्टूड, तो उसकी जगह बोलिए गॉट इट, थैंक्स, समझ गया, धन्यवाद।
ठीक है, समझ गया, धन्यवाद, ये इसका मतलब है। अब आते हैं how does it taste. How does it taste, इसका मतलब क्या होगा, स्वाद कैसा है। आप किसी को कोई चीज़ ऑफर करते हैं, नाश्ता वगैरह आपने लगाया, अब इंसान खा रहा है तो उस पर आप पूछ सकते हैं हाउ डज इट टेस्ट, स्वाद कैसा है, हाउ डज इट टेस्ट। या कोई नई चीज़ कोई ट्राई कर रहा है, आप नहीं आपने ट्राई किया, आप जानना चाहते हैं कि कैसा है, पहले वो बता दे फिर मैं ट्राई करूं, तब भी पूछ सकते हैं हाउ डज इट टेस्ट, इसका स्वाद कैसा है। टेस्ट्स ग्रेट या फिर फ्लेवरफुल। ठीक है, तो अब आपको जवाब भी मिल गया। अगर आपसे कोई पूछता है हाउ डज इट टेस्ट और अच्छा है उसका स्वाद, तो बोलिए टेस्ट्स गुड या फिर फ्लेवरफुल। You look great today, ये तो आप यूज़ कर ही सकते हैं हर दिन, जिसको भी आपको कॉम्प्लीमेंट देना हो, मतलब आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो। मोस्टली आप देखते होंगे लोग बोलते हैं you are looking good today, ठीक है, लेकिन जो सही english है वो ये है यू लुक, ठीक है, लुकिंग नहीं। तो आप क्या बोलेंगे, यू लुक ग्रेट टुडे, मतलब आज तुम बहुत अच्छी लग रही हो। तो कोई आपके सामने जैसे ही आए आप उसे कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं, यू लुक ग्रेट टुडे, आपका कोई फ्रेंड है उसके लिए भी। Next, I have to run, इसका मतलब है मुझे जल्दी निकलना होगा। आप किसी से कॉन्वर्सेशन कर रहे हैं, आपको कोई कॉल आ जाता है, आपने देखा नीचे फ़ोन में, उसके बाद आप बोल सकते हैं I have to run, see you later, मुझे जल्दी निकलना होगा, बाद में मिलता हूँ। तो I have to run use कर सकते हैं आप वहाँ पे। कैन वी कंटिन्यू लेटर, उसी में आप इसको ऐड ऑन भी कर सकते हैं। I have to run, can we continue later, मुझे जल्दी निकलना होगा, क्या क्या हम बाद में बात कर सकते हैं, मतलब जो भी डिस्कशन चल रहा है क्या हम बाद में इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। तो ये भी एक अच्छा फ्रेज़ हुआ, ठीक है। हिंदी में बोल लीजिए मुझे जल्दी निकलना होगा, कैन वी कंटिन्यू लेटर, ऐसे कह के आप निकल सकते हैं। I brought you something special, जब भी आप घर पे कुछ लाते हैं तो आप बोलिए इस चीज़ को, इसका मतलब है मैं आपके लिए कुछ खास लाया हूँ। अपने बच्चों से भी बोल सकते हैं, घर में कोई अगर बड़ा ही है फिर भी बोल सकते हैं, अपनी माँ से भी बोल सकते हैं आप, I brought you something special मम्मा, ठीक है, I brought you something special, फिर आप उस चीज़ को दिखा दें। Next, it looks good on you, जब आपने किसी को देखा तुरंत तो आपने बोला यू लुक ग्रेट टुडे, ये तो आपने उसके लुक की तारीफ़ कर दी। मान लीजिए किसी कपड़े की बात हो रही है या कोई आपसे पूछ रहा है, उसने ट्राई ऑन किया और आपको फिर दिखाया, तो आप क्या बोलेंगे, it looks good on you, मतलब ये तुम पर जच रहा है, it looks good on you, ठीक है। अगर कोई सामने से आता है फिर भी आप ऐसे बोल सकते हैं it looks good on you और this dress looks good on you, तो इट को आप दिस ड्रेस से, दिस ज्वेलरी से रिप्लेस कर सकते हैं। और दिस कोट, अगर बॉय है तो this coat looks good on you, these shoes look good on you. अगर दीज शूज़ बोला मतलब ये जूते, तो वहाँ पे आप लुक्स नहीं बोलेंगे, तब आप लुक बोलेंगे, these shoes look good on you. Sorry what did you say, माफ़ करना या सॉरी क्या कहा आपने, व्हाट डिड यू से, क्या कहा आपने, ये कब यूज़ करेंगे, जब आपको किसी की बात समझ में ना आए या सुनाई ना दे। Sorry what did you say, phone पर भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ग्रेट सीइंग यू, ये आप कब यूज़ करेंगे? ये जब आप अलविदा कहने लगते हैं, कॉन्वर्सेशन पूरी हो गई, अब आप जा रहे हैं, मान लीजिए जैसे आपने कहा I have to run, I have to run, उसमें भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। Great seeing you, bye bye, ठीक है, आपसे मिलकर बहुत अच्छा लगा। तो ये अलविदा कहते वक्त great seeing you. Great talking to you, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, तो चाहे वो यूज़ करें चाहे इसे यूज़ करें। कैच यू लेटर, ये भी आप किसी कॉन्वर्सेशन को एंड करते वक्त यूज़ करेंगे, इसका मतलब है बाद में मिलता हूँ, सी यू लेटर या फिर catch you later. I miss you, अगर आप किसी को मिस करते हैं तो इसका मतलब देखिए मुझे आपकी याद आती है, कोई दूर है आपसे, आई मिस यू। मेरी डॉटर ये इसे बहुत यूज़ करती है, जैसे इस टाइम मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ और वो दूसरी रूम में है, जैसे ही मैं वहाँ जाऊँगी तो वो बोलेगी मम्मा I miss you, I miss you when you record videos. जब आप वीडियोज़ रिकॉर्ड करते हो तो मुझे आपकी याद आती है, वो चाहती है मैं उसके साथ ही बैठी रहूँ। नेक्स्ट है इट वॉज रियली फन। कोई भी चीज़ आप दोनों ने या फिर आप कई लोगों ने साथ में इंजॉय की तो लास्ट में आप बोल सकते हैं इट वॉज रियली फन, मतलब ये बहुत ही मज़ेदार था, मज़ा आ जाए किसी चीज़ को करने में, it was really fun. You did a great job, तुमने बहुत बढ़िया किया, तुमने बहुत अच्छा किया, you did a great job. तो सिर्फ और सिर्फ वहाँ बोल रहे थे आप ग्रेट जॉब और गुड जॉब, अब यहाँ आप बोल सकते हैं you did a great job, कोई कुछ अच्छा करके आता है, you did a great job. Talk to you soon, ये भी आप जाते वक्त बोलेंगे टॉक टू यू सून, जैसे see you later, talk to you soon मतलब जल्द ही बात करता हूँ, talk to you soon. You are not yourself these days, this one is the final one, the last one. You are not yourself these days, इसका मतलब आजकल आप आप नहीं हैं या फिर आजकल तुम तुम नहीं हो। You are not yourself these days, इसका मतलब कि आपके व्यवहार में चेंज आया है कुछ। तो अगर ऐसा आपको फील होता है किसी के अंदर कि कोई बहुत ही सीरियस था और अभी बहुत ही फन हो गया है, या फिर कोई बहुत ही फ़नी था अभी बहुत ही सीरियस हो गया है, तो आप बोल सकते हैं you are not yourself these days. जैसे आप हैं आजकल वैसे नहीं दिख रहे हैं, चेंज आया है कुछ। तो गाइज़ आपको ये वीडियो कैसी लगी लिख के ज़रूर से बताइएगा। 51 ऐसे कमाल के फ्रेजेस, इन्हें यूज़ ज़रूर से कीजिएगा। सारे सिचुएशंस मैंने आपको बता दी। ये ज़रूरी नहीं कि आप पूरी कॉन्वर्सेशन english में करें, लेकिन जब भी मौका मिले इन्हें ज़रूर से यूज़ करें। इस वीडियो को शेयर ज़रूर से कीजिएगा क्योंकि आपका एक शेयर मेरे लिए बहुत मायने रखता है। आप शेयर करते हैं तभी मैं दूसरों तक पहुंच पाती हूँ और उनकी भी मदद कर पाती हूँ। मैं चाहती हूँ सबके मन से ये डर निकले कि english बोलना सीखने के लिए grammar सीखना पड़ेगा। आप कई तरीक़ों से english बोलना सीख सकते हैं और ये उनमें से ही एक तरीका जो कि बहुत ही फन वे है। तो बस इस तरीके से सीखते रहिए। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, फिर आने वाले बेल आइकॉन को प्रेस करेंगे तब आपको अगले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी और आप सबसे पहले आप मेरे वीडियो को देख पाएंगे। Thank you so much guys for watching this video. See you soon in the next one. Keep practicing.